नमस्कार, IndiaVoice देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ Shivam Dubey. IndiaVoice के खास कार्यक्रम खबर दिनभर में आप सबका स्वागत है। रुक करेंगे पहली खबर की ओर। आपको बता दें कि उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ गौतम बुद्ध नगर विश्वविद्यालय पहुंचे, जहां सीएम योगी आदित्यनाथ ने उनका जोरदार स्वागत किया। मौके पर तमाम अधिकारी और जनप्रतिनिधि मौजूद रहे। दीक्षांत समारोह के करीब 8700 छात्र छात्राओं को प्रमाण पत्र दिए गए। वहीं कार्यक्रम में सीएम योगी ने कहा कि बुद्ध ने कहा था कि चुनौती को स्वीकार करना समस्या का समाधान भी है।
बुद्ध का जीवन अपने आप में बहुत रोमांचक है, प्रेरणादायी है, देश और दुनिया को एक नई राह दिखाने वाला है। हमने उसे किस रूप में स्वीकार किया ये हम पे निर्भर करता है। जब उन्हें ज्ञान भी प्राप्त होता है, उसकी भी अलग अलग घटनाएं हैं। आपकी तरह ही अंतर केवल इतना है कि बुद्ध राजमहलों में कैद हो गए थे, एक सिद्धार्थ, एक राजकुमार के रूप में। अब अपने शिक्षण संस्थानों में कैद हो जाते हैं। शिक्षा की हमारी व्यवस्था हमें शिक्षित तो कर पाएगी, लेकिन जब तक उस शिक्षा के साथ व्यवहारिक ज्ञान नहीं होगा तब तक वह हमें ज्ञानवान नहीं बना पाएगी। और दोनों में यही अंतर है। एक आपका थ्योरेटिकल पक्ष है, थ्योरी का पक्ष है, सैद्धांतिक ज्ञान जो आपने शिक्षण संस्थानों में जोड़ा है, जिसकी एक नई शुरुआत गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय आज फिर से प्रारंभ करने जा रहा है, उसको व्यावहारिकता के साथ जोड़ना। जब हमारे शिक्षण संस्थानों से कोई उपाधि धारक निकले तो वह किसी भ्रम की स्थिति में न रहे, उसके सामने अपनी मंजिल तक पहुंचने का राह स्पष्ट हो। और यह हम सबके जीवन में अक्सर होता है। बुद्ध ने वे राह हमें दिखाई। विश्वविद्यालय का नामकरण गौतम बुद्ध के नाम पर हुआ है। आपने गौतम बुद्ध के जीवन में बहुत सारी विशेषताएं देखी होंगी और जीवन के जिन रहस्यों को उन्होंने उद्घाटित किया था वे हर मनुष्य के इर्द गिर्द घूमती हैं। बुद्ध ने कहा था समस्या है, यानी पहले हमने उसको स्वीकार करना, चुनौती को स्वीकार करना, समस्या का समाधान भी है। आपने जो समस्या को स्वीकार किया तो उसके समाधान का रास्ता भी आपको तलाशना पड़ेगा, और समाधान है तो उसका निवारण भी है।
अक्सर होता क्या है, हम समस्या को ही स्वीकार नहीं करना चाहते। हमारी विफलता का रहस्य कहां छुपा है? जब हम समस्या से मुंह मोड़ते हैं, उससे भागने का प्रयास करते हैं, उसको जब स्वीकार ही नहीं करते, तो सबसे पहले समस्या को स्वीकार करना और हर समस्या का समाधान करने के लिए एक राह भी होती है, उस राह को चुनना, समाधान का रास्ता। और याद रखना, हर रास्ते मंजिल तक ही पहुंचते हैं, बशर्ते हम स्वयं हिम्मत ना हारें। तो समस्या का समाधान भी है और मंजिल में पहुंच गए तो उसका निवारण भी है। बुद्ध का ये जीवन हम सब के लिए, चाहे वह छात्र हो, चाहे वह शिक्षक हो, चाहे वह उद्यमी हो, चाहे वह जीवन के किसी भी क्षेत्र में है, उन सब के जीवन में बराबर घटित होता है, लेकिन उस राह को कोई उपयोग नहीं करना चाहता।
तो वहीं अगली खबर अलीगढ़ से है, जहां अति संवेदनशील इलाके दिल्ली गेट थाने के सामने वाले चौराहे पर स्थित मस्जिद की दीवार और कांग्रेस के बैनर पर असामाजिक तत्वों ने जय श्री राम लिखकर माहौल को बिगाड़ने की कोशिश की, जिसका वीडियो और फोटो सोशल मीडिया पर अब तेजी से वायरल हो रहा है। वहीं सूचना फैलते ही मौके पर दोनों ही समुदाय के लोग एकत्रित हो गए। साथ ही सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची भारी पुलिस। आपको बता दें कि आला अधिकारियों के आदेश पर आनन फानन में इलाका पुलिस ने मस्जिद की दीवार पर लिखे जय श्री राम स्लोगन को जल्द से जल्द उसे हटवाया और इस मामले पर सपा के पूर्व विधायक जमीरुल्लाह ने आपत्ति जताते हुए आरोपियों के खिलाफ एनएसए लगवाने की मांग की। तो वहीं यूथ कांग्रेस के नेता राजा भैया ने माहौल बिगाड़ने वाले लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करके 24 घंटे के अंदर गिरफ्तारी करने की मांग की।
थाना दिल्ली गेट का एक प्रकरण संज्ञान में आया, जिस संबंध में मुख्य क्षेत्राधिकारी नगर प्रथम द्वारा अवगत कराना है कि प्रकरण के संज्ञान में आते ही तत्काल पुलिस उच्च अधिकारियों द्वारा मौका मुआयना किया गया तथा दुकान के बराबर में जो मजदूर द्वारा जो लिखा गया था उसे दोनों पक्षों की आपसी सहमति से हटवा दिया गया और दोनों पक्षों में आपस में सौहार्दपूर्ण वार्ता हो गई है। मौके पर शांति व्यवस्था कायम है।
ये 10:15 की बात है।
वहाँ से एक साहब गुजर रहे थे दिल्ली गेट से, तो कुछ लोग, 6-7 लोग मस्जिद पर लिख रहे थे जय श्री राम। उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि विधायक जी ऐसे ऐसे मस्जिद की दीवार पर, जो बाउंड्री की दीवार है, उस पर लिखा जा रहा है। उन्होंने वहाँ से मुझे फ़ोटो भेजा। मैंने तुरंत इंस्पेक्टर दिल्ली गेट को फ़ोन किया। मैंने कहा आपकी नॉलेज में है कि ऐसे ऐसे घटना हो रही है वहाँ पर? बोले मुझे नॉलेज में नहीं, मैं पहुँच रहा हूँ 10 मिनट के अंदर। मगर ईमानदारी की बात यह है कि इंस्पेक्टर जो दिल्ली गेट है वो 10 मिनट के अंदर पहुँच गई और वहाँ पर उन्होंने उसकी जो लिखा था उसको मिटाया और उसको पेंट वेंट करा दिया। लेकिन मेरा कहना ये है, ये कौन लोग हैं जो शहर के अंदर आग लगाना चाहते हैं? इलेक्शन का वक्त है, थाने के सामने एक चुनौती भरा नारा, ये वो लोग जो शहर के अंदर आग लगाना चाहते हैं, इनके खिलाफ FIR होनी चाहिए और इन पर NSA लगा के कार्रवाई होनी चाहिए, इनको जेल भेजा।
देखिए, अलीगढ़ प्रशासन की बहुत बड़ी नाकामी है। थाने से चंद दूरी पर इस तरीके के धार्मिक स्लोगन लिख करके शहर के माहौल ख़राब करने की कोशिश की जा रही है। सार्वजनिक स्थान है, आप जय श्री राम लिखिए, जय कृष्ण लिखिए, जो दिल में आए लिखिए, कोई मना नहीं है। लेकिन किसी मस्जिद की दीवार पर और धार्मिक स्थल के आसपास अगर आप सांप्रदायिक नारे लिखेंगे तो उससे सांप्रदायिक माहौल ख़राब होगा और कहीं ना कहीं देश को नुकसान होगा। जिला प्रशासन की बहुत बड़ी गलती है। जिला प्रशासन अपनी गलती को स्वीकार करते हुए उन अराजक तत्वों पर मुकदमा दर्ज करे, अन्यथा मैं ये कहता हूँ 24 घंटे में अगर पुलिस प्रशासन ने मुकदमा दर्ज नहीं किया तो 24 घंटे के बाद इस मामले में थाना सिविल लाइन में एक तहरीर देंगे और इन अराजक तत्वों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराने के लिए हम बाध्य होंगे।
भारतीय कुश्ती संघ के नए अध्यक्ष संजय सिंह को खेल मंत्रालय ने रविवार को निलंबित कर दिया। खेल मंत्रालय ने बड़ी कार्रवाई करते हुए नए कुश्ती संघ को रद्द कर दिया, जिसके साथ खेल मंत्रालय ने नए अध्यक्ष संजय सिंह के सभी फैसलों पर रोक लगा दी है। बता दें कि संजय सिंह के अध्यक्ष बनने के बाद साक्षी मलिक जैसी खिलाड़ियों ने इस मामले पर घोर आपत्ति जाहिर की थी।
मैं फ्लाइट में था, अभी मुझे बहुत डिटेल पता नहीं और उसका लेटर मुझे नहीं मिला है। वो लेटर लेने के बाद मैं उसको देख लेता हूँ, फिर बताता हूँ मैं उस पर आगे क्या करना है क्या नहीं करना है। बस अभी कोई कमेंट नहीं, अभी कोई कमेंट नहीं। पहले मुझे देख लेने, केवल एक सुनने में जो आया कि एक्टिविटी पे मेरे रोक लगाया है, तो अब क्या एक्टिविटी पे रोक लगाया क्या नहीं है तो उसको मैं अभी देख लेता हूँ, उसके बाद करता हूँ। अभी कोई कमेंट नहीं, केवल एक्टिविटी पे जो सुनने में आया कि एक्टिविटी पे रोक लगाया गया है। WFI जो भी है अभी मैं अभी कोई कमेंट नहीं है, इसके बाद मैं लेटर अपना देख लेता हूँ क्या क्या है क्या नहीं, उसके बाद मैं कमेंट करता हूँ। धन्यवाद। अभी नो कमेंट, नो कमेंट।
उम्मीद की किरण जरूर जागी है कि पहलवानों को इंसाफ मिलेगा। ये शब्द मेरे नहीं हैं बल्कि रेसलर गीता फोगाट के। दरअसल रविवार को खेल मंत्रालय द्वारा फैसला लिया गया कि नए नवेले WFI के अध्यक्ष संजय सिंह को निलंबित कर दिया गया। सिर्फ इतना ही नहीं, WFI को भी रद्द कर दिया गया है। देखिए रिपोर्ट।
कहते हैं देर आए दुरुस्त आए, ये कहावत खेल मंत्रालय के हाल ही के फैसले पर फिट बैठती है, जहां रविवार को खेल मंत्रालय ने बड़ा फैसला लिया। देर आए क्योंकि संजय सिंह के अध्यक्ष बनने के बाद पहले साक्षी मलिक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। सामने रखे मेज पर अपने जूते रखकर कहा कि वो कुश्ती छोड़ रही हैं।
एक बात और कहना चाहूंगी कि लड़ाई लड़ी, पूरे दिल से लड़ी, लेकिन अगर प्रेसिडेंट बृजभूषण जैसे आदमी जैसा ही रहता है, उसका जो उसका बिल्कुल सहयोगी है, उसका बिजनेस पार्टनर है, वो अगर इस फेडरेशन में रहेगा तो मैं अपनी कुश्ती को त्यागती हूँ और मैं आज के बाद कभी भी आपको वहां नहीं दिखूंगी। तो बस सभी देशवासियों को धन्यवाद जिन्होंने आज तक इतना मेरा सपोर्ट किया और मुझे इस मुकाम तक पहुंचाया। धन्यवाद।
फिर बजरंग पुनिया ने पीएम आवास के बाहर फुटपाथ पर पद्मश्री रखकर विरोध जताया, लेकिन सुनवाई नहीं हुई। दुरुस्त आए इसलिए क्योंकि देर से ही सही फैसला तो लिया गया और देश की बेटियों का मान रखकर सिर्फ संजय सिंह को नहीं बल्कि पूरी की पूरी WFI को ही निलंबित कर दिया गया। दरअसल संजय सिंह को बीजेपी सांसद बृजभूषण सिंह का करीबी माना जाता है। वो गुरुवार को ही कुश्ती संघ के अध्यक्ष चुने गए थे। कुश्ती संघ के लिए हुए चुनाव में उन्हें 47 में से 40 वोट मिले थे, जबकि उनकी प्रतिद्वंदी और कॉमनवेल्थ गेम्स में स्वर्ण पदक विजेता अनीता श्योराण को सिर्फ 7 वोट मिले थे। अनीता को बृजभूषण के खिलाफ यौन उत्पीड़न का आरोप लगाने वाले पहलवानों का समर्थन था। संजय सिंह इससे पहले उत्तर प्रदेश कुश्ती संस्था के उपाध्यक्ष रह चुके हैं। वे 2019 से WFI की अंतिम कार्यकारी परिषद का हिस्सा भी थे। हालांकि अभी संजय सिंह की तरफ से कहा गया है कि वो इस फैसले को पढ़ेंगे तब कुछ बोल पाएंगे।
कि अभी मैं फ्लाइट में था, अभी मुझे बहुत डिटेल पता नहीं और उसका लेटर मुझे नहीं मिला है। वो लेटर लेने के बाद मैं उसको देख लेता हूँ, फिर बताता हूँ मैं उस पर आगे क्या करना है क्या नहीं करना है। बस अभी कोई कमेंट नहीं, अभी कोई कमेंट नहीं। पहले मुझे देख लेने, केवल एक सुनने में जो आया कि एक्टिविटी पे मेरे रोक लगाया है, तो अब क्या एक्टिविटी पे रोक लगाया क्या नहीं है तो उसको मैं अभी देख लेता हूँ, उसके बाद करता हूँ। अभी कोई कमेंट नहीं।
हालांकि खेल मंत्रालय की तरफ से कहा गया है कि ऐसा लगता है कि नया कुश्ती संघ खेल संहिता की पूरी तरह अनदेखी करते हुए पूरी तरह से पिछले पदाधिकारियों के नियंत्रण में है, जिसके खिलाफ उत्पीड़न के आरोप लगाए गए थे। इतना ही नहीं, मंत्रालय ने कहा उत्पीड़न का आरोप लगाया गया है और वर्तमान में कोर्ट इस मामले की सुनवाई कर रही है। वहीं बजरंग पूनिया ने भी संजय सिंह के अध्यक्ष बनने के विरोध में अपना पद्मश्री लौटाने का फैसला किया था। उन्होंने पीएम मोदी को पत्र भी लिखा था। बजरंग पूनिया, साक्षी मलिक और विनेश फोगाट के साथ बृजभूषण के खिलाफ मोर्चा खोलने वाले पहलवानों में शामिल थे। इन तीनों पहलवानों के नेतृत्व में ही कई रेसलर्स ने बृजभूषण के खिलाफ जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन किया था। इन पहलवानों ने बृजभूषण पर महिला पहलवानों का यौन उत्पीड़न करने का आरोप लगाया था। इस मामले में दिल्ली पुलिस ने एफआईआर भी दर्ज की है। खेल मंत्रालय की दखल के बाद ही पहलवानों ने अपना प्रदर्शन खत्म किया था। खेल मंत्रालय ने कुश्ती संघ की पूरी इकाई को भंग कर दिया था। इसके बाद कुश्ती संघ के चुनाव हुए। खेल मंत्रालय ने खिलाड़ियों को आश्वासन दिया था कि चुनाव में बृजभूषण के परिवार से कोई भी नहीं लड़ेगा। फिलहाल इस गतिरोध के थमने के आसार हैं, क्योंकि जो मांग देश की बेटियां कर रही थी उस पर खेल मंत्रालय की ओर से फैसला लिया गया है। अंत में वही जो शुरुआत में कहा गया था, देर आए दुरुस्त आए। Bureau report, India voice.
तो वहीं अगली खबर वाराणसी से है, जहां खेल मंत्रालय से कुश्ती संघ को रद्द करने का मामला सामने आया है। बता दें कि WFI के निलंबित अध्यक्ष संजय सिंह के स्वागत के लिए होर्डिंग लगाए जा रहे थे। वहीं वाराणसी में संजय सिंह के स्वागत के होर्डिंग पहले लगाए गए और अब हटाए जा रहे हैं। अगली खबर अंबाला से है, जहां देश के पहलवानों के लिए एक बार फिर कांग्रेस ने सड़कों पर प्रदर्शन किया। बता दें कि युवा कांग्रेसियों ने कैंडल मार्च निकाला और अपनी नाराजगी जाहिर की। वहीं युवा कांग्रेस ने कुश्ती संघ में बृजभूषण शरण सिंह के साथी की जीत पर सरकार को आड़े हाथों ले लिया।
संभल के प्राचीन कल्कि विष्णु मंदिर में राम मंदिर के लिए यज्ञ किया गया, जहां मंदिर में मासिक यज्ञ के मौके पर राम मंदिर के लिए श्रद्धालुओं ने आहुति दी। साथ ही राम मंदिर के उद्घाटन पर 22 जनवरी को इस मंदिर में दीपावली भी मनाई जाएगी।
भगवते मृक्षदल हंते फट स्वाहा। बोल कल्कि भगवान महाराज की जय। लक्ष्मी नारायण भगवान की जय।
कोरोना के नए वेरिएंट JN.1 के चलते पूरे देश में अलर्ट जारी कर दिया गया है। उत्तर भारत के यूपी में कुछ मामले सामने आए हैं, लेकिन अब तक पंजाब, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश में कोरोना के नए वेरिएंट का कोई भी मामला सामने नहीं आया। प्रदेश में भी स्वास्थ्य विभाग सतर्क हो गया है। सूबे के सबसे बड़े अस्पताल और मेडिकल कॉलेज IGMC में तैयारियां हो गई हैं। शिमला के IGMC अस्पताल में कोरोना के टेस्ट हो रहे हैं। बता दें कि देश में बीते 24 घंटे में कोरोना के 656 नए केस आए हैं सामने। इस दौरान आए संक्रमण से 2 की मौत होने के कारण इस महामारी से मरने वालों की संख्या बढ़कर 5 लाख के पार हो गई है। तो वहीं शाहजहांपुर में जमीनी विवाद में युवक की गोली मार करके हत्या कर दी गई, जिसकी हालत माफ करिएगा, जिसकी हालत फिलहाल गंभीर है। दरअसल युवक खेत पर गया हुआ था, जहां दबंगों ने उसे गोली मार दी। वहीं खबर मिलने पर गांव में पुलिस ने पहुंचकर लोगों से पूछताछ की। परिजनों की तहरीर पर पुलिस के आरोपी के खिलाफ पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। खबर फतेहपुर से है, जहां जांच कराने आई महिला से पैथोलॉजी संचालक पर दुष्कर्म करने का आरोप लगा है। आपको बता दें कि पति के आने पर पीड़िता ने अपनी आपबीती सुनाई, जिसके बाद पति ने पैथोलॉजी संचालक की जमकर पिटाई कर दी। हालांकि पुलिस ने पैथोलॉजी संचालक शैलेंद्र के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर मामले की जांच में जुट गई।
कल दिनांक 23/12/23 को रामचंद्र द्वारा पुष्पांजलि पैथोलॉजी के संचालक द्वारा इलाज के बहाने उनकी पत्नी के साथ गलत काम करने की तहरीर सूचना दी गई एवं आरोप लगाए गए थे। प्राप्त तहरीर के आधार पर सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत कर आवश्यक वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
यूपी के हरदोई में डीजीपी के मित्र पुलिस का बेरहम चेहरा सामने देखने को मिला है। महज रास्ते से बाइक हटाने के लिए कहने पर पुलिस सिपाहियों ने एक बैंक कर्मी को डंडे और पट्टे से बुरी तरीके से पीट दिया। बता दें कि पीड़ित के मुताबिक पुलिसकर्मियों ने उसे डंडे और पट्टे से खूब पीटा और फिर सुबह बगैर मेडिकल कराए ही उसका चालान कर दिया। वहीं पुलिस के साथ थर्ड डिग्री टॉर्चर से बैंक कर्मी डर गया है, सहम सा गया है। साथ ही बैंक कर्मी के लिए दोषी सिपाहियों के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की है। तो वहीं हमीरपुर के जनपद के मझगवां थाना क्षेत्र में घर में घुसे चोरों ने महिला को गोली मार दी। बता दें कि देर रात चोरी के इरादे से घुसे चोरों को देखकर महिला के चिल्लाने पर गोली मार दी, जिसके बाद चोर मौके से फरार हो गए। हालांकि महिला की जांघ में गोली लगने से महिला गंभीर रूप से घायल है, जिसका इलाज सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में जारी है, लेकिन डॉक्टर ने हालत गंभीर होने पर महिला को झांसी रेफर कर दिया है। तो वहीं मौके पर पहुंची पुलिस जांच पड़ताल में जुट गई है। खबर दिन भर में फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों को देखने के लिए देखते रहिए IndiaVoice. नमस्कार।